2014 और 19 वाला माहौल इस बार नहीं देख, मोदी लहर नहीं देखने को मिला और ये खतरे के निशान पर रहेगा। ये सीट Aurangabad लोकसभा सीट जो है, पहले चरणों में जिन लोकसभा सीटों पर चुनाव हुआ था, Aurangabad, Nawada, Gaya और Jamui, उसमें एक Nawada छोड़ के ये तीनों सीट समझिए कि खतरे के निशान पर है। सुशील सिंह और नीतीश कुमार का मेल नहीं बैठ पाता। 2014 2019 में चिराग पासवान ने बिल्कुल ही काम नहीं किया। विनोद यादव, तो विनोद यादव और श्रवण कुशवाहा में लड़ाई हो गई और Nawada लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी के पाले में जाने से कोई नहीं रोक सकता। Gaya लोकसभा सीट खतरे के निशान पर है और बिल्कुल एनडीए के लिए खतरे के निशान पर है। अरुण भारती से इसलिए भी बदला लेंगे कि वो चिराग पासवान के पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं और दूसरी बात है कि वो चिराग पासवान के परिवार से हैं। Aurangabad राजद के खाते में और Gaya राजद के खाते में और Jamui भी राजद के खाते में। तीन लाख से इस बार किसी की जीत बड़ी नहीं होने वाली, सबकी जीत छोटी होगी। राजनीति की शुरुआत बिहार से ही होती, आपको बिहार देखना पड़ेगा।
लोकसभा चुनाव का मतदान संपन्न हो चुका है और ऐसे में अब 4 जून को परिणाम सबके सामने होगा। हालांकि उससे पहले Exit Poll क्या कुछ कह रहे हैं, The India Top ने इससे पहले भी आपको दिखाया था और एक बार फिर से हम एक एक चरण की बात करने वाले हैं। चूंकि सहयोगी शशांक पांडे अलग-अलग क्षेत्रों में भ्रमण किए हैं, पूरे 40 लोकसभा सीट का भ्रमण किए हैं, कड़ी नजर रख रहे थे लोकसभा चुनाव की गतिविधियों पर और ऐसे में हम इनसे बातचीत करेंगे। जो 4 लोकसभा सीटें हैं शशांक जी, वो किसके खाते में जाने वाली है, इंडिया या एनडीए के खाते में?
देखिए, सबसे पहले ये लोकसभा चुनाव इंडिया टॉप के लिए बहुत महत्वपूर्ण था कि पहला लोकसभा चुनाव था। पूरी टीम पूरे लोकसभा क्षेत्र में जाकर लोगों से मुलाकात करती है, बातचीत करती है, off the camera on the camera. हवा हवाई बातें नहीं होगी, जो सच होगा Exit Poll में वही बताया जाएगा। कल भी हमने बताया था, हर सीट का एक सर्वे किया था और अब हम अलग अलग जो चरणों पे चुनाव हुए हैं, सात चरणों में चुनाव हुए, अलग अलग चरणों में कौन सी सीटें भाजपा एनडीए के पक्ष में जाएगी और कौन सी सीटें इंडिया गठबंधन के पक्ष में जाएगी, इस पर चर्चा करेंगे। पहले चरण में Aurangabad, Nawada, Gaya और Jamui में चुनाव हुआ, इसी पर चर्चा करेंगे कि इन सीटों पर कौन चुनाव लड़ रहा है, पिछली बार कितने वोटों से उसकी उनकी जीत हुई थी, इस बार उनकी जीत कितनी वोटों से होगी, इसी पर चर्चा करेंगे। पूरा हमने डेटा तैयार कर लिया है। क्षेत्र में तो हम घूम ही रहे थे, लोगों से बातचीत कर रहे थे, माहौल पूरा बना हुआ था। एक चीज़ जो देखने को मिली कि 2014 और 19 वाला माहौल इस बार नहीं देखने को मिला, मोदी लहर नहीं देखने को मिला, दिखा बहुत कम दिखा, विपक्ष भी उतनी मजबूती से नहीं मैदान में थी।
मोदी लहर नहीं थी,
अब देखिए ना, राहुल गांधी कितनी बार आए हैं बिहार?
मात्र दो बार,
दो बार। नरेंद्र मोदी दर्जनों, अमित शाह दर्जनों, जेपी नड्डा दर्जनों बार।
नरेंद्र मोदी के दर्जनों बार आए। पूरा इंडिया का जो बड़ा बड़ा नेता था वो बिहार कैंप कर रहे।
बिल्कुल वो पूरा कैंप कर चुके थे कि उनको पता है कि राजनीति की शुरुआत बिहार से ही होती है।
हाँ,
आपको बिहार देखना पड़ेगा। भले ही चालीस सीटें हैं, लेकिन इन चालीसों सीटों पर एक अलग राजनीति होती है और यहाँ से राजनीति सिखाई जाती है। तो Aurangabad की पहले बात करेंगे हम। Aurangabad लोकसभा क्षेत्र में भारत
भाजपा का गढ़ कहा जाता है सुशील सिंह का।
भाजपा का गढ़ चित्तौड़गढ़ कहा जाता है उसको।
हाँ,
राजपूतों की संख्या अच्छी खासी है वहां पर। तो वहां पर सुशील सिंह की लड़ाई अभय कुशवाहा से। अब अभय कुशवाहा कौन? जेडीयू के बागी, बिल्कुल बागी।
अभय कुशवाहा जदयू वाले जो रातों रात। हाँ।
और सुशील सिंह कौन? ये भी जेडीयू के बागी ये हैं।
हाँ।
2009 में ये भी जेडीयू से चुनाव लड़े थे, जीते भी थे, सांसद भी बने थे।
हाँ,
हालांकि फिर 2014 में जब जेडीयू अलग चुनाव लड़ी तो इनको डर हुआ कि ये चुनाव हार जाएंगे, तो इन्होंने भारतीय जनता पार्टी का सहारा ले लिया और 2014 में भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़कर ये जीत गए। 2019 में भी चुनाव लड़े, तो इनकी जीत जो है बहुत ज़्यादा वोटों से नहीं हो रही है, कभी बासठ हज़ार से तो कभी बहत्तर हज़ार से, ज़्यादा वोट से नहीं जीतते हैं ये, मार्जिन बहुत कम रहता है।
मार्जिन कम है
और इस बार ये सीट खतरे में है। ये सीट खतरे में इसलिए है क्योंकि 2019 में अगर आप देखें तो ये बहत्तर हज़ार वोट से जीते थे। उपेंद्र प्रसाद जो है इनके खिलाफ चुनाव लड़े थे हमसे, उपेंद्र प्रसाद।
हमसे,
तो उपेंद्र प्रसाद हमसे लड़कर जो है इनसे बहत्तर हज़ार कम वोट लाए थे। जहां एक तरफ आप देखिएगा तो भाजपा के जो उम्मीदवार हैं, जो सांसद हैं, जो बने हुए हैं, दो दो लाख तीन तीन लाख वोट लाकर सांसद बने हैं, लेकिन सबसे कम वोट लाकर सांसद यही बने थे Aurangabad से। उसके बाद आए तो रामकृपाल यादव भी कम वोट लाए थे, मतलब कम वोटों से चुनाव जीते थे। लेकिन Aurangabad में अगर इधर देखे जाए, चारों सीटों की चर्चा हम करें तो इन चारों सीटों में Aurangabad में सबसे कम वोट आ, लाए थे ये, बहत्तर हज़ार से ही ये जीते थे। उसके बाद देखिए सबसे बड़ी बात कि सुशील सिंह वर्सेस अभय कुशवाहा। अब कुशवाहा पर ध्यान दीजिए, कुशवाहा वोट जो है अच्छा आबादी है Aurangabad में, अच्छ, हाँ अच्छी खासी आबादी है।
Aurangabad,
अब अच्छी खासी आबादी होने का फायदा अभय कुशवाहा को मिला, क्योंकि कुर्मी कुशवाहा वोट जो है, सुशील सिंह को लगा कि कुर्मी कुशवाहा वोट नीतीश कुमार, उपेंद्र कुशवाहा, सम्राट चौधरी के नाम पर हमारे तरफ आ जाएगा, लेकिन वहां उल्टा हो गया, ऐसा नहीं हुआ।
ऐसा नहीं हुआ।
और नीतीश कुमार भी चाहते हैं कि सुशील सिंह चुनाव हार जाए।
बड़ा खुलासा कर रहे हैं, बड़ा
बिल्कुल सुशील सिंह और नीतीश कुमार का मेल नहीं बैठ पाता है। ये Aurangabad सीट नीतीश कुमार चाहते थे कि जेडीयू के पाले में जाए, बिल्कुल इनके खाते में जाए।
चाहते थे कि इनके खाते में आ जाए।
और यहां से आनंद मोहन को चुनाव लड़ाने की बात हो रही थी, लवली आनंद जो शिवहर से चुनाव लड़ रही हैं उनको यहां से लड़ाने की बात हो रही थी, लेकिन गढ़ है, इसलिए तो ये सीट खतरे में है अभी भी, और ये खतरे के निशान पर रहेगा।
या राजपूतों का गढ़
ये सीट Aurangabad लोकसभा सीट जो है वो आपको कौन जीतेगा कौन हारेगा ये तो चार तारीख को पता चलेगा, लेकिन इंडिया टॉप का ये Exit Poll ये बता रहा है कि बहत्तर हजार वोट से ही 2019 में ये चुनाव जीते थे और इस बार इनके लिए खतरा है क्योंकि कुशवाहा और कुर्मी एकजुट होकर अभय कुशवाहा को वोट कर चुके हैं। यादव नहीं टूटा, मुसलमान नहीं टूटा, कुर्मी कुशवाहा जो है वो टूट कर चला गया राजद की तरफ, और यादव पहले से राजद का था। उसके बाद आप आए तो मुसलमान जो है वो राजद का था, और उसके बाद देखिए दलित भी टूटा, दलित भी एनडीए को कुछ वोट करता है, कुछ इंडिया गठबंधन को वोट किया, तो यहाँ इनके लिए खतरे की घंटी है। ये सीट इंडिया गठबंधन के पाले में जा सकती है। जिन सीटों की चर्चा हो रही है कि ये इन सीटें जो है इंडिया गठबंधन के पाले में जाएगी, उसमें Aurangabad लोकसभा सीट सबसे पहले नंबर पर है। अब आप चर्चा करेंगे Nawada लोकसभा क्षेत्र की। Nawada लोकसभा क्षेत्र में विवेक ठाकुर,
भूमिहारों का गढ़ कहा जाता है, कितना?
भूमिहार, भूमिहारों का गढ़, देखिए भूमिहारों का गढ़ कहा जाता है, इसलिए विवेक ठाकुर को आपने उम्मीदवार बनाया यहाँ से। भारतीय जनता पार्टी हर बार एक्सपेरिमेंट करती है, हर बार नया चेहरा लाती है, हर बार बाहरी लाती है। चाहे भोला सिंह की बात करें, गिरिराज सिंह की बात करें, चंदन सिंह की बात करें, अब विवेक ठाकुर, तो विवेक ठाकुर पर एक तो पहला कि परिवारवाद का ठप्पा है भाई, उनके पिता भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े नेता सीपी ठाकुर, राज्यसभा सांसद, अब उनकी जगह पर इनके बेटे राज्यसभा सांसद भेजे गए। उसके बाद बेटे को लोकसभा का टिकट दे दिया गया कि जाइए चुनाव लड़िए। तो एक तो परिवारवाद का ठप्पा, दूसरा बाहरी, बाहरी का ठप्पा। फिर आते हैं वहां पर आपको श्रवण कुशवाहा, राजद के उम्मीदवार। अब श्रवण कुशवाहा राजद के उम्मीदवार हैं और फिर वहां आते हैं विनोद यादव। तो विनोद यादव और श्रवण कुशवाहा में लड़ाई हो गई। लड़ाई इस बात की कि यादव का वोट हम लेंगे तो हम लेंगे। श्रवण कुशवाहा कह रहे थे कि हम राजद के उम्मीदवार हैं, यादव का वोट हमारी तरफ जाएगा। तो विनोद यादव कह रहे थे कि हम राजा राजवल्लभ परिवार के हैं तो यादव का वोट हमारी तरफ जाएगा। तो यादव वोट जो है वो टूट गया। आज बिल्कुल आरजेडी से ये बगावत कराए विनोद प्रसाद, विनोद यादव जो है, विनोद यादव आरजेडी से बगावत कर लिए।
आरजेडी से बगावत कर,
तो यादव वोट तो कंफ्यूज हो गया ना कि किसको वोट करें। अब यादव में ही सेंधमारी हो गई और यहाँ पर कुशवाहा वोट ज्यादा ट्रांसफर नहीं करा पाए हैं श्रवण कुशवाहा।
मतलब श्रवण कुशवाहा के लिए खतरे की घंटी है,
बिल्कुल श्रवण कुशवाहा के लिए खतरे की घंटी है। और Nawada लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी के पाले में जाने से कोई नहीं रोक सकता है। नवा तय है।
तय है।
हाँ, पिछली बार तीन लाख सैंतालीस हजार छह सौ बारह वोटों से चंदन सिंह की जीत हुई थी।
इस बार ये मार्जिन कम रहेगा, ये मार्जिन एक लाख तक पहुंचेगा, ये तीन, तीन, तीन लाख नहीं जाएगा।
तीन लाख से घट कर
तीन लाख से इस बार किसी की जीत बड़ी नहीं होने वाली है, सबकी जीत छोटी होगी।
चालीस में।
हाँ, चालीस में जिसकी भी जीत होगी, चालीस लोकसभा क्षेत्र में जिसकी भी जीत होगी, इंडिया गठबंधन हो चाहे एनडीए गठबंधन, मार्जिन कम रहेगा। लाख अगर किसी का पार कर गया तो बहुत बड़ी जीत होगी। इनका, इनकी भी जीत बहुत छोटी होगी। तीन लाख से पिछली बार जीते थे साढ़े तीन लाख से, इस बार विवेक ठाकुर की जीत बहुत छोटी होने वाली है। अब आते हैं गया। अब गया में आते हैं जीतन राम मांझी, चौदह पूर्व सीएम है, चौदह में हारे, उन्नीस में हारे, चौबीस में किस्मत आजमा रहे हैं।
पूर्व सीएम है,
वो हार की हैट्रिक लगा सकेंगे, इस बार लगाएंगे, फिर से हैट्रिक लगाएंगे, क्योंकि यहाँ कारण है।
हार का हैट्रिक लगा,
आप देखिए तो यहाँ बहुत बड़ा कारण है। आप जातीय समीकरण से अगर गया को देखें, लेकिन इसके पहले बता दें कि जीतन राम मांझी 2019 में डेढ़ लाख वोट से हारे थे, एक लाख बावन हजार चार सौ छब्बीस वोटों से ये चुनाव हारे थे पिछली बार, और विजय मांझी से चुनाव हारे थे। विजय मांझी जेडीयू के उम्मीदवार थे, तो इन्होंने हराया इनको, और ये गठबंधन किए थे राजद से। तो इस बार इनको लगा कि हम एनडीए से गठबंधन करते हैं,
एनडीए से जीत जाए,
एनडीए से जीत जाएंगे, नीतीश कुमार का भी साथ रहेगा, मोदी का भी साथ रहेगा, बिल्कुल।
बड़े बड़े नेताओं का साथ रहेगा।
लेकिन इनके साथ निगेटिव क्या हो गया कि एक तो राम का विरोध याद होगा, राम काल्पनिक है, राम काल्पनिक है, वो बयान ये कैसे भूल गए।
रा, रामायण का काफी, हाँ,
और आपने भी देखा कि जैसे टिकट मिला, जैसे तय हुआ, सीधे अयोध्या पहुंच जाते हैं।
अयोध्या जाते
तो ये ये कहावत है कि सौ चूहा खा के बिलाई चली हज को, तो ये ये वाली बात, ये वाली घटना इन पर पूरी एकदम फिट बैठती है, ये वाली बात कि आप पूरा विरोध कर लिए, मतलब खूब किसी चोरी किए, खूब चोरी किए, और उसके बाद जाकर मंदिर में बैठ जाइएगा तो आप मतलब संत तो नहीं हो जाइएगा, चोर ही रहिएगा। तो वही हाल है इनका। तो ये चले गए थे, लेकिन विरोध आपने देखा किस तरीके से राजपूत ब्राह्मण भूमिहारों ने इनका विरोध किया। उन्होंने कहा कि हम मोदी को देख रहे हैं लेकिन राम विरोधी को नहीं जिताएंगे,
मतलब मोदी को तो चाहते हैं गया के लोग, लेकिन राम विरोधी को, हिंदू विरोधी नहीं चाहते।
राम विरोधी को नहीं जिताएंगे, हिंदू विरोधी नहीं चाहिए। और उसके बड़ी, उससे भी बड़ी बात, विजय मांझी का काम नहीं दिखा, विजय मांझी का काम नहीं दिखा, और इसका खामियाजा जीतन राम मांझी को भुगतना पड़ा।
मतलब विजय मांझी का गुस्सा जीतन राम मांझी,
जीता क्यों, क्यों नहीं निकलेगा भाई? वो भी एनडीए के थे ना 2019 में, ये भी एनडीए के हैं, वो भी मांझी थे, ये भी मांझी हैं, और वहां पर मांझियों की संख्या अच्छी खासी है निर्णायक भूमिका में, तो वही तय करेंगे ना। तो इस बार मांझी में सेंधमारी कर दिया आपको कुमार सरबजीत ने। Gaya लोकसभा सीट खतरे के निशान पर है और बिल्कुल एनडीए के लिए खतरे के निशान पर है।
खतरे एनडीए के लिए। कुमार सर्वजीत निकलेंगे,
कुमार सरबजीत यहां से सीट निकालते हुए नजर आ रहे हैं और कुमार सरबजीत अगर सीट नहीं भी निकालते हैं तो मांझी बहुत कम वोटों से चुनाव जीतेंगे। जीतना मांझी के लिए ये एक बहुत बड़ी चुनौती है और अगर इस बार हारते हैं तो राजनीतिक रूप से खत्म हो जाएंगे जीतन राम मांझी, क्योंकि लगातार तीन बार लोकसभा क्षेत्र में चुनाव हारना आपके लिए बहुत समझिए कि बड़ा संकट है।
जीतन राम मांझी, बड़ा संकट,
और यहाँ पर देखिए, अगर जातीय एंगल से देखेंगे तो मुसलमान दो लाख दस हजार है, मुसलमान का सारा वोट ट्रांसफर हुआ कुमार सरबजीत को। राजपूत भूमिहार ने हम, हम मैंने आपको पहले ही बताया था, विरोध किया, उनकी संख्या यहाँ ढाई लाख है, उन्होंने विरोध कर दिया, इनमें सेंधमारी हो गई, कुछ ने नोटा को वोट दिया, कुछ वोट ही देने नहीं गए, और जो वोट देने गए उसमें से लगभग बीस प्रतिशत लोग कुमार सरबजीत को वोट देकर चले आए, राजद के साथ चले गए।
मतलब राजद के साथ चले गए। हाँ,
अब ये कटा यादव दो लाख पंद्रह हजार,
परंपरागत आरजेडी
वो राजद वो कहीं जाएगा ही नहीं, कहीं नहीं जाएगा।
कहीं नहीं जाए।
मांझी दो लाख पचास हजार, अब ढाई लाख में हमने आपको पहले ही कहा कि सेंधमारी हो चुकी है, लगभग एक लाख वोट ट्रांसफर हो गया है कुमार सरबजीत को मांझी का।
मान मांझी का
उसके बाद आप आते हैं पासवान, चिराग बिल्कुल नहीं, कुमार सरबजीत भी पासवान है और उनके पिता बहुत बड़े नेता थे।
चिराग पासवान कितना सफल हुआ है। हाँ,
कुमार सरबजीत के पिता शहीद हुए हैं, तो वहाँ सहानुभूति भी है,
सहानुभूति वोट
नक्सली से लड़ते लड़ते मर गए तो सहानुभूति वोट भी है। उसके बाद वैसे जो है, वैसे इनके साथ जा रहा है मांझी के साथ, तो वैसे न जा रहा है आपको धोबी, पासी, पासवान, मांझी, यादव, राजपूत, भूमिहार, मुसलमान, ये सब तो चला गया ना कुमार सरबजीत के साथ। तो इस बार मांझी के लिए संकट है। अब आते हैं Jamui लोकसभा सीट,
चिराग पासवान के जीजा अरुण भारती कितना काम,
जीजा, बस तो यही संकट शुरू हो जाता है। जैसे आप कहते हैं चिराग पासवान के जीजा, संकट यही हो जाती है। अगर कहते आप अरुण भारती, आप भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि भाई उनका वही पहचान ही है, कौन जानता है अरुण भारती को?
कब झंडा उठाए,
बिल्कुल कोई नहीं जानता है। तो अरुण भारती को कोई नहीं जानता है, वहां पर उनकी पहचान हो रही है चिराग के जीजा से, और इसीलिए संकट हो रही है क्योंकि 2014 2019 में चिराग पासवान ने बिल्कुल ही काम नहीं किया। 2019 में चिराग पासवान दो लाख इकतालीस हजार उनचास वोटों से चुनाव जीते थे, और इस बार इनके लिए संकट हो गया है अरुण भारती के लिए, क्योंकि वहां पर चिराग पासवान ने काम नहीं किया और लोग बदला किससे लेंगे? बदला लेंगे ना, किससे लेंगे?
अरुण भारती।
बिल्कुल, अरुण भारती से इसलिए भी बदला लेंगे कि वो चिराग पासवान के पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं और दूसरी बात कि वो चिराग पासवान के परिवार से हैं।
अच्छा, एक और बड़ा फैक्टर, नरेंद्र मोदी सबसे पहले अपना जनसभा लोकसभा का शुरुआत बिहार में Jamui से ही शुरू किए थे। ये नरेंद्र मोदी कितना वहां काम,
बिल्कुल नहीं। देखिए, मैंने पहले ही कह दिया था इस बार मोदी फैक्टर काम नहीं किया है। और आपने देखा अंत समय में एक वीडियो भले ही सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ, हालांकि वो चिराग के पक्ष में चला गया था, जिसमें चिराग पासवान के माता पिता को गाली, माँ को गाली दी गई थी, तो वो कुछ हद तक वोट ट्रांसफर करवाने में सफल हुआ, वो सहानुभूति गया।
सहानुभूति के साथ
लेकिन अर्चना रविदास भी यहाँ मजबूत है और इन चारों लोकसभा सीट में पहले चरणों में जिन लोकसभा सीटों पर चुनाव हुआ था, Aurangabad, Nawada, Gaya और Jamui, उसमें एक Nawada छोड़ के ये तीनों सीट समझिए कि खतरे के निशान पर है एनडीए के लिए।
एनडीए के।
अब इन चारों में से इन चारों लोकसभा सीट में से Aurangabad राजद के खाते में और Gaya राजद के खाते में और Jamui भी राजद के खाते में जाते जाते बची हुई है। अभी देखिए क्या होता है।
मतलब पहला चरण तीन सीटें आरजेडी के खाते में जाते दिखाई दे रही है। हालांकि एकमात्र सीट जो Nawada है, जहां से विवेक ठाकुर उम्मीदवार हैं, वह सीट एनडीए के खाते में जाता दिखाई दे रही है। The India Top का ये Exit Poll है। शशांक पांडे लगातार घूम घूम कर देखे हैं, हर एक जातीय समीकरण को समझने की कोशिश की है, ऑन रिकॉर्ड भी ऑफ रिकॉर्ड भी समझने की कोशिश की, बातचीत की। अब आगे देखिए दूसरे चरण की बातचीत हम अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे। तब तक के तमाम अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।